लोकसभा चुनाव दो हज़ार चौबीस को जीतने के लिए BJP की तरफ से एक बहुत बड़ा मुद्दा था अयोध्या का मंदिर, और इस मुद्दे पर भी कहीं ना कहीं चुनाव लड़ा गया था। हालांकि उसका फ़ायदा होते हुए नहीं दिखाई पड़ा। लेकिन अगर हम Kanpur की बात करें तो यहाँ के सीसामऊ में होने वाले उपचुनाव में भी एक तरह से मंदिर मुद्दा सामने आ गया है। दरअसल अगर हम Kanpur की बात करें तो पूरे उत्तर प्रदेश में जिस तरह से दस विधानसभा सीटों पर उपचुनाव होने हैं, उसमें से Kanpur की सीसामऊ सीट पर भी होने हैं और यहाँ पर BJP ने एड़ी चोटी का जोर लगा रखा है। उसका सबसे बड़ा कारण यह है कि दो हज़ार दो के बाद से BJP इस सीट पर चुनाव कभी भी नहीं जीत पाई और इसलिए इस बार किसी भी हालत में BJP इस सीट पर चुनाव जीतना चाहती है। शायद इसीलिए जो डिप्टी सीएम है ब्रजेश पाठक, उनको जिम्मेदारी दी गई है इस सीट की। जो प्रभारी हैं वो आ, सरकार के जो वरिष्ठ मंत्री हैं सुरेश खन्ना, उनको बनाया गया है। उप प्रभारी नितिन अग्रवाल जो कि आबकारी मंत्री हैं, उनको बनाया गया है। और लगातार ये सभी लोग हर दूसरे तीसरे दिन Kanpur आते हैं, यहाँ पर बैठकें करते हैं, अलग अलग वर्गों से बातचीत करते हैं और पूरी ताकत झोंक रखी है BJP ने इस चुनाव में जीत हासिल करने के लिए सीसामऊ सीट पर। अब जो इसमें सबसे नया मुद्दा सामने आया है वो आया है विधान परिषद सदस्य मानवेंद्र सिंह ने एक पत्र लिखा है पर्यटन मंत्री को। इस पत्र में उन्होंने तीन मंदिरों का जिक्र किया है, जिसमें हनुमान मंदिर है, बाबा मंदिर है और साथ ही साथ चंद्रिका देवी मंदिर है। इन तीनों मंदिरों का जिक्र किया है और ये तीनों ही मंदिर सीसामऊ क्षेत्र में आते हैं। पत्र में ये लिखा गया है कि रोज़ प्रतिदिन सैकड़ों भक्त इन मंदिरों में दर्शन करने के लिए आते हैं और जब कभी कोई खास उत्सव होता है तो यहाँ पर हजारों की संख्या में भक्त मौजूद रहते हैं। इसीलिए इन तीनों मंदिरों का जीर्णोद्धार कराया जाए, इनको फिर से बनवाया जाए, इनका रेनोवेशन किया जाए, इसके लिए पत्र लिखा गया है। इस पत्र के वायरल होने के बाद ही अब ये बात उठने लगी है कि क्या वाकई में BJP विधानसभा चुनाव में भी मंदिर के मुद्दे के सहारे ये चुनाव जीतना चाहती है। अभी दो दिन पहले की बात है, जब यहाँ पर सुरेश खन्ना आए थे तब भी उन्होंने यहाँ के जो कार्यकर्ता हैं, जो नेता हैं, उनसे ये कहा था कि उत्साह बना कर रखिए, उत्साह बना के रखना बहुत ज़रूरी है। दूसरी तरफ अगर हम समीकरण की बात करें तो जैसा कि हमने आपको पहले भी बताया था कि सीसामऊ में जो सबसे ज़्यादा वोटर संख्या है वो मुस्लिम वोटों की है और उसके बाद जो संख्या आती है वो दलित और पिछड़े वर्ग की आती है। और मलिन बस्तियों में लोगों ने बैनर लगा रखे हैं कि चुनाव का वो बहिष्कार कर देंगे अगर उनकी मांगें नहीं मानी गई तो। तो एक तरह से देखा जाए तो चौतरफा दिक्कत BJP के लिए होते हुए दिखाई पड़ रही है, लेकिन दूसरी तरफ BJP भी कोई कसर छोड़ना नहीं चाहती है और शायद इसीलिए जो भी कद्दावर मंत्री हैं, चाहे मानवेंद्र सिंह हो जो कि विधान परिषद सदस्य हैं, या फिर कद्दावर मंत्री सुरेश खन्ना हो गए, नितिन अग्रवाल हो गए, ब्रजेश पाठक हो गए डिप्टी सीएम, ये सभी को जिम्मेदारी दे दी गई है। ये सभी लगे हुए हैं कि किसी भी हालत में इस बार विधानसभा चुनाव में जीत हासिल की जाए।
और जिस तरह से ये पत्र अब की वायरल हुआ है, ये जो पत्र भेजा गया है पर्यटन मंत्री को तीन मंदिरों का जीर्णोद्धार कराने के लिए, और तीनों ही मंदिर चूंकि सीसामऊ क्षेत्र में है, इसलिए अब ये बात ज़रूर उठने लगी है कि क्या BJP इस बार भी, इस चुनाव में भी कहीं ना कहीं मंदिर मुद्दे को जीवित रखना चाहती है। दूसरी तरफ अगर हम बात करें अन्य पार्टियों की, तो समाजवादी पार्टी की तरफ से एक तरह से इरफान सोलंकी की पत्नी नसीम सोलंकी का नाम पूरी तरह से ओपन हो चुका है, खुल के सामने आ चुका है। बसपा की तरफ से भी वैश्य प्रत्याशी का नाम आ चुका है और अभी ये बात ज़रूर चल रही है कि BJP की तरफ से कौन आएगा, क्योंकि BJP की तरफ से लिस्ट बहुत लंबी है। अगर हम अपने सूत्रों की बात करें तो तकरीबन सौ के आसपास ऐसे नाम पहुंच चुके हैं अभी तक आला कमान के पास, जो कि चुनाव लड़ना चाहते हैं। अब सबसे ज़्यादा देखने वाली बात यह होगी कि जब यहाँ पर चुनाव घोषित होगा, जब यहाँ पर चुनाव लड़ा जाएगा, उस समय ये जो सारे मुद्दे हैं ये कितना काम आ पाएंगे और क्या बाईस साल बाद BJP सीट पर सूखे को ख़त्म कर पाएगी। Anurag Agarwal, T V nine, Kanpur.